यूपी के बुलंद शेहर में जुम्हे की नमाज के बाद होए बवाल के बाद आईजी और कमिशनर ने बुलंद शेहर पहुँचकर मुस्लिम समाज के लोगों से सहियम बनाने की अपील की जिले भरके मुस्लिम समाज के जिम्मेदार लोगों के साथ आईजी कमिशनर की मीटिंग इस लेके जो भी भ्रंक इस्थिति वनी हुई है और उसको लेके जो अवभाहें चल रहे हैं उसको लेके प्रशासनन सीधा जो लोगों से समपर्ट साधा है उसको और उसके शब्मन में जो भी स्वर्ष्ट स्थिति करने के अभिशक्ता महसूस की गई है वो आप उन्हों के सामने रखी रही और बहुत ही एक स्वस्त वातावर्ण में एक कन्वर्सेशन और इंटरेक्शन आज हुआ है उनके मन में भी जो शंकाई थी उनके द्वारा प्रस्तूत की गई उनको भी हमने क्लेरिफाई करा है और बहुत हद तक सारी शंकाई जो थी उनका नेराकरण राज किया गया साती उनको अनगोद भी हम लोगों ने करा है कि आप किसी अभवा में किसी कहने में ना आएं आप एक्ट का ध्यान करें उसको पढ़ें और उसके बावजूद अगर कोई जाउट लगता तो जिला प्रशासन के अधिकारी संपर करें उसको और जिससे कि किसी भी आशंका को लेकर या किसी अभवा को लेकर जन्वत की कानून विवस्ता किसी भी तरीके से प्रहावित प्रशासन की तरफ से भी पूरी स्थिती संपर किया गया सब लोगों से और सब के दौर आश्वासन दिया गया है और मुझे उमीद है स्थिती बिल्कुल सामाने रहेगी कही कोई दिककत में आने वाली है और हमें पूरा विश्वास है कि बिल्कुल स्थिती समझाने के लिए कुछ पर्चे भी बनाए गया है कि उसमें कुछ डाउट अगर पुछा तो लोग उसको पढ़ लें वो पढ गटना हुई वो लास्ट फ्राइडे की वो उसमें भारी तत्वी शामिल थे कुछ अववाहें भी थी सब मिला चुला के होके उगटना हुई है इसमें लेकिन वर्तबान में पूरे मंदल में स्थिती बिल्कुल सामाने है सब जगे हम लोग संपर कर रहे हैं लोगों से और जो भी भ्रांति हैं उनको दूर करने का प्रियास प्रशासांब ड़्यारा किया जा रहा और फूर स्तिती सामाने रेगे कहीं कोई दिखकत है इसमें तहीं कुछ माड़ा मुझे निकल कर दो आया है कि तुरी प्लान के शुकरवार के बाद से और क्या क्या कारवाई की जा रही है सर्थ दिखें ये सभी जिगए पूरे प्रदेश भर में और मेरड रेंज भी शामिल है शुकरवार को दुम्य की नमाज पर के लिए कौल थी कि दुम्य की नमाज और नमाज के बाद इस नाफिता के संबंद में लोग अपनी बात कह सकते हैं अधिति उसी के मद नमाज के बाद कुछ इस्थानों पर लोगोंने अग्ट के कुछ प्रावदानों को लेकर कुछ अभमाय भ्रहाने का प्रयास किया जिसको लेकर कुछ भीड अग्र हो गई तो उसपे नियूनतम पुलीस वर्ल का प्रयोक करते हुए उस भीड को तितर- इसको लेकर आज एक यहां पर प्रबुद जनों की एक बैठक की गई जिसमें विशेश रूप से मुस्लिम प्रबुद जन जो इमाम थे, काजी शेर काजी थे, एड़ोकेट्स थे, डॉक्टर्स थे, उन सबी से उनके जिवाग में तमाम आशंकाएं थी, उन आशंकाओं को लिखेत रूप से भी एक छोटा सा डॉक्यूमेंट उनके शेर किया गया है, जिसमें जो भी संभावनाय थी, जो भी संभावत प्रशन थे उनके दिमाग में नागरिक्ता कानून को लेकि उन कानून, उनका जवाब दिया गया, और आगे वाले जो आने वाले जो लाया है, जब से एक कानून मना है, फिलेग मार्च भी हुए, पैजल मार्च भी हुए, मिटिंग्स भी हुए, उसके बाद भी ये नौबत आ लिए, इस पर क्या कहना है? अब ये एक जो उसमें कुछ पुश्चन्स ऐसे थे, जिनका कही न कहीं पूरी तरह से समाधान नहीं उनके दिमाग भी हो पाया था लोगों के, उस पे कुछ लोगों ने शरार्थी तत्वों ने अवभा भेला दी, लेकिन उसके बाद भी बहुत ही प्रोफेशनल कंड़क पुलीज और प्रशासन का रहा कि बहुत मिनिममम डैमेज के साथ चीज़ों को ने तरह में लेकिने हैं